Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आप सभी बच्चों का स्वागत है यहाँ पर। और आज की क्लास जो है वो है हमारे अर्धवार्षिक परीक्षा जो माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल का जो पेपर आया हुआ है उसको आज हम यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं। माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल का पेपर अर्धवार्षिक परीक्षा जो अभी अभी हुई है, आज हुई है, आज फिजिक्स का पेपर हुआ था, इसको हम सॉल्व करेंगे। तो आइए देर ना करते हुए शुरुआत करते हैं। कक्षा बारहवीं का ये प्रश्न पत्र आपके सामने है। थोड़ी सी लाइटनिंग आपके मोबाइल की बढ़ा लीजिए, मोबाइल या लैपटॉप की, क्योंकि थोड़ी सी पेपर की क्वालिटी हल्की सी कमज़ोर थी, इस वजह से एक इमेज बनाने में, इसका फ़ोटो लेने में आगे पीछे के दोनों तरफ के इंप्रेशन आ गए हैं। आइए तो शुरुआत करते हैं बच्चों। पहला सवाल है, घरों में दी जाने वाली विद्युत धारा की आवृत्ति होती है। ये जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है, इसका आंसर है 50 हर्ट्ज। घरों में जो विद्युत धारा इस्तेमाल होती है उसकी जो आवृत्ति हुआ करती है विद्युत सॉरी 50 हर्ट्ज होती है। सेकंड क्वेश्चन, विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किसने की थी? तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज की थी किसने? माइकल फेराडे ने, क्योंकि विद्युत चुंबकीय प्रेरण के दोनों नियम दिए थे माइकल फेराडे ने। परमाणु स्वयं होता है धनावेशित, ऋणावेशित, उदासीन, या तो परमाणु जो होता है उदासीन होता है क्योंकि इसमें जितने प्रोटॉन होते हैं उतने ही इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो धनायन और ऋणायन एक दूसरे को कैंसिल कर देते हैं। चलिए अब कह रहा है निम्न में से किसका तरंग दैर्ध्य सबसे कम है? तो तरंग दैर्ध्य जिसका सबसे कम होगा आवृत्ति उसकी सबसे ज़्यादा होगी। तो दिए गए स्पेक्ट्रम में सबसे ज़्यादा आवृत्ति गामा किरणों की है, क्योंकि आवृत्ति और तरंग दैर्ध्य एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती, और you can say these are inversely proportional. So तरंग दैर्ध्य जिसकी ज़्यादा होगी सबसे ज़्यादा उसकी आवृत्ति सबसे कम होगी, और तरंग दैर्ध्य जिसकी सबसे कम होगी तो उसकी आवृत्ति क्या होगी सबसे ज़्यादा। तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा आवृत्ति किसकी होती है? गामा किरणें सबसे ज़्यादा खतरनाक किरणें होती हैं। आगे देखिए, धारा मापी की कुंडली के साथ श्रेणी क्रम में उच्च प्रतिरोध जोड़ने पर क्या बनता है? अगर आप गैल्वेनोमीटर की कॉइल में उच्च प्रतिरोध जोड़ दे भाई तो वोल्ट मीटर बनता है। वोल्टा मीटर बहुत लोगों ने निशान लगा दिया होगा, वो गलत हो गया, तो करेक्ट आंसर है इसका वोल्ट मीटर। ओके, अगला सवाल है, विद्युत चुंबकीय तरंगों ई और चुंबकीय क्षेत्र बी में संबंध बताना है कि विद्युत चुंबकीय तरंगों ई, विद्युत चुंबकीय तरंग ई और चुंबकीय क्षेत्र बी में आपको संबंध बताना है। तो क्या होता है इसका संबंध बताइए। ओके मित्रों, तो देखिए इसको करने का तरीका क्या है। हम जानते हैं कि सी प्रकाश की चाल इक्वल टू कितनी होती है, सी इक्वल टू हुआ करती है E naught upon B naught. Okay, C equals to होती है E naught upon B naught. तो यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा अपने पास में, B equal B equal to हो जाएगा B naught equal to E naught by C. Okay, B naught equal to E naught by C. तो यहाँ पे देखिए क्या दिया है, B equal to E by C, तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा A, B equal to E by C. ये रिलेशन होता है विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र और इसमें। तो इसको याद करने का तरीका इस तरीके से याद रखिएगा कि देखिए सी जो होती है प्रकाश की चाल जो होती है वो लाइट वेक्टर की चाल जो होती है वो E naught upon B naught हुआ करती है। तो सीधा सीधा संबंध लाइट का विद्युत क्षेत्र के साथ होता है।
इस तरीके से मेरे को ये याद रहता है, C equal to E naught by B naught या C equal to E upon B, तो बी इक्वल टू कितना हो जाएगा, E by C. So B equal to E by C. तो इसका करेक्ट ऑप्शन कितना हो जाएगा, बी, ए, ए ऑप्शन आ, B equal to E by C. चलिए अगला क्वेश्चन है, विद्युत या चुंबकीय क्षेत्र निम्न में से किसे त्वरित नहीं करता? विद्युत या चुंबकीय क्षेत्र किसे त्वरित नहीं करता? हम लोग जानते हैं कि विद्युत या चुंबकीय क्षेत्र पर लगने वाला बल विद्युत बल होता है F बराबर क्यू ई। तो अगर Q आप जीरो कर देंगे, आवेश जीरो कर देंगे तो न्यूट्रॉन पर आवेश जीरो हो जाएगा, तो कोई बल नहीं लगेगा, F बराबर जीरो हो जाएगा। और F equal to Q V B ये भी कितना हो जाएगा, जीरो। तो आंसर न्यूट्रॉन पर किसी प्रकार का ना विद्युत बल लगेगा ना चुंबकीय लगे बल लगेगा, तो आंसर इसका कितना हो जाएगा, जीरो। विद्युत धारा कैसी राशि है जी? विद्युत धारा एक अदिश राशि है, यहाँ पे आना था अदिश, it's a scalar vector. Then एक सूक्ष्मदर्शी की लंबाई बढ़ाने पर उसकी आवर्धन क्षमता क्या होती है? तो एक सूक्ष्मदर्शी की लंबाई बढ़ाने पर उसकी आवर्धन क्षमता के लिए यहाँ रिलेशन मांगा गया है, तो इसके लिए आपको समीकरण पता होना चाहिए कि सूक्ष्मदर्शी की लंबाई के साथ आ, क्या रिलेशन हुआ करता है सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता का। ओके देखिए मित्रों, तो इस प्रश्न को कैसे हल करते हैं। सूक्ष्मदर्शी की लंबाई बढ़ाने पर उसकी आवर्धन क्षमता में क्या परिवर्तन आएगा? देखिए आवर्धन क्षमता का फॉर्मूला जो होता है स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी के लिए संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के लिए क्या होता है, m equal to minus V naught upon U naught one plus D upon F E. और जिसके अंदर जो सूक्ष्मदर्शी की लंबाई होती है, नलिका की लंबाई जो होती है, ओके, सूक्ष्मदर्शी की नली की लंबाई वो कितनी होती है, V O plus F E. अगर आप लंबाई को बढ़ाते हैं तो लंबाई को बढ़ाने के लिए आपको क्या बढ़ाना पड़ेगा, वी ओ को बढ़ाना पड़ेगा। मतलब जो प्रतिबिंब आपका बन रहा है, मध्यवर्ती प्रतिबिंब, वो बहुत ज़्यादा दूरी पर बने तो वी ओ का मान बढ़ाना पड़ेगा। और वी ओ का मान अगर आप बढ़ाएंगे तो आवर्धन क्षमता भी क्या होगी, यहाँ पे बढ़ेगी। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होना चाहिए, आवर्धन क्षमता यहाँ पर बढ़ेगी। ओके, आप कह रहा है इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा क्या होती है। देखिए इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा यहाँ पर पूछी गई कि इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा क्या होती है। तो इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा होती है E इंटू we, जिसमें उसको रखा गया है E इंटू we, क्योंकि हम जानते हैं कि किसी भी आवेशित कण की ऊर्जा होती है U बराबर Q into we, तो Q की जरिए E रख देंगे तो इसकी ऊर्जा हो जाएगी कितनी, E इंटू we. Shunt को हमेशा किस क्रम में जोड़ा जाता है, समांतर में। शंट को हमेशा पैरेलल यानी कि समांतर में जोड़ा जाता है। जब दो धारावाही समांतर तार में विपरीत दिशा में आती हैं तो वह एक दूसरे को क्या करते हैं, जब दो धारावाही तारक एक ही दिशा में आते हैं तो आकर्षित करते हैं, तो विपरीत दिशा में हो जाएंगे तो क्या करेंगे, वो एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं। तो यहाँ पे आएगा आंसर प्रतिकर्षित। चलिए अगला सवाल देखते हैं, अंधेरे में फोटोग्राफी करने के लिए कौन सी किरणों का उपयोग किया जाता है? नाइट में फोटोग्राफी करने के लिए, मतलब अंधेरे में, डार्क में फोटोग्राफी करने के लिए किन किरणों का उपयोग किया जाता है, बताइए एक मिनट सोच करके।
तो मित्रों आपको पता होगा कि जो लाल कलर के फोटोन होते हैं वो आ, क्या होते हैं, वो ज़्यादा संवेदनशील होते हैं फोटोग्राफिक प्लेट के प्रति। तो यहाँ पर लाल कलर कलर की दृश्य किरणों का उपयोग, ओके, लाल रंग की दृश्य किरणों का उपयोग किया जाता है नाइट में, एक मिनट, नाइट में फोटोग्राफी के लिए। तो मित्रों यहाँ पर अभी मैंने जवाब दिया कि अंधेरे में फोटोग्राफी के लिए लाल रंग के दृश्य किरणों का, दृश्य फोटोन का इस्तेमाल किया जाता है। बट यहाँ पे ये नाइट विजन कैमरा भी एक कंसेप्ट यहाँ पे आता है अंधेरे में फोटोग्राफी करने के लिए। मतलब अंधेरे में ये फोटो खींचना नहीं है, ये एक्चुअली किसी उन चीज़ों को देखना है। तो अंधेरे में और फोटोग्राफी करने के लिए अवरक्त किरणों का भी इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पर ज़्यादा करेक्ट आंसर मेरे को लग रहा है अवरक्त किरणों का, क्योंकि किरणों की बात हो रही है, किस कलर के फोटोन की बात नहीं हो रही, किरणों की बात हो रही है। तो यहाँ पर आंसर आएगा अवरक्त। समय के साथ परिवर्ती विद्युत क्षेत्र के कारण क्या उत्पन्न होती है? प्रेरित धारा। समय के साथ परिवर्ती विद्युत क्षेत्र मतलब बदल रहा होता है विद्युत क्षेत्र, तो उसके कारण परिवर्ती विद्युत क्षेत्र के कारण कौन सी धारा उत्पन्न होती है? प्रेरित धारा उत्पन्न हुआ करती है। ओके, तो प्रेरित धारा अगर समय के साथ आपका विद्युत क्षेत्र बदलेगा तो चुंबकीय क्षेत्र भी बदलेगा, और चुंबकीय क्षेत्र जब बदलेगा तो इंड्यूस्ड करंट यानी कि प्रेरित धारा उत्पन्न होगी। कुछ लोगों ने जरूर इसके आंसर भंवर धारा लिखे होंगे, मगर यहाँ पर भंवर धारा के लिए आपको कंडीशन नहीं दी गई है कि आपके पास कोई मेटल रखा हुआ है या कुछ रखा हुआ है, कोई धातु की पट्टिका वगैरह है। तो मेरे ख्याल से इसका आंसर प्रेरित धारा है। भंवर धारा शुरुआती रूप से थोड़ा सा गलत समझ में आ रहा है मेरे को, इसका करेक्ट आंसर प्रेरित धारा होना चाहिए। आइए अगला बात करते हैं, किसी चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य होती है क्यों? क्यों होती है? एक, क्योंकि चालक की संपूर्ण आवेश जो होता है उसके पृष्ठ पर बैठा होता है। संपूर्ण आवेश जो होता है चालक का वो कहाँ पर बैठा होता है? पृष्ठ पर, इसलिए अंदर प्रत्येक बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो होती है जीरो होती है। अगला, व्हीट स्टोन सबसे ज्यादा सुग्राही कब होता है? व्हीट स्टोन सब सेतु सबसे ज्यादा सुग्राही कब होता है? जब उसमें जो लगे हुए सभी प्रतिरोध होते हैं वो लगभग लगभग बराबर होते हैं, मतलब उनके समान क्रम में होते हैं, समान क्रम में हुआ करते हैं। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का एसआई मात्रक भाई टेस्ला। वाटहीन धारा किसे कहते हैं? वाटहीन धारा क्या होती है? ऐसी धारा, ऐसी धारा जिसका सर्किट में पावर लॉस, जिसका सर्किट में जो शक्ति व्यय होता है वो क्या होती है? जीरो होती है। ऐसी धारा जिसकी किसी प्रत्यावर्ती धारा सर्किट में जो शक्ति ह्रास होता है, शक्ति का लॉस होता है, उसको हम क्या बोलते हैं? ज़ीरो बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं वाटहीन धारा। विद्युत परिपथ के अचानक तोड़ने पर चिंगारी क्यों निकलती है? उत्तर क्या है? विद्युत परिपथ को तोड़ते हैं तो एकदम से विद्युत चुंबकीय फ्लक्स का मान जो एसोसिएटेड होता है वो एकदम से कम हो जाता है, जिसकी वजह से चुंबकीय फ्लक्स में एकाएक परिवर्तन में विपरीत विभव जनरेट हो जाता है और जिसकी वजह से चिंगारी निकला करती है। किन किरणों की विभेदन क्षमता सबसे सर्वाधिक होती है? भाई दो किरणें, नंबर वन पे है गामा किरणें और नंबर टू पे है एक्स किरणें। तो पहले गामा किरण है और उसके बाद एक्स किरण है, जिनकी विभेदन क्षमता सर्वाधिक होती है। किस रंग के लिए कांच का अपवर्तनांक न्यूनतम होता है? अपवर्तनांक न्यूनतम होता है तो देखिए mu is inversely proportional to क्या होता है? लैम्डा। तो जिसका लैम्डा सबसे ज़्यादा होगा अपवर्तनांक सबसे क्या होगा? कम होगा। तो लैम्डा सबसे ज़्यादा किसका होता है? लाल रंग का। तो लाल रंग के लिए जो कांच का अपवर्तनांक होगा वो क्या होगा? सबसे कम। तो इसका आंसर है लाल रंग। चलिए अगला है सही जोड़ियां बनाइए। सही जोड़ी में हमारे पास ये दिया गया है कि नियतांक मिलाने हैं हमें। तो प्लांक नियतांक क्या होता है भाई साहब? पहले ही बैठा है six point six three into ten की power minus thirty two joule second. Rydberg constant क्या होता है? One point zero nine seven into ten की पावर सेवन मीटर इनवर्स। परमाणु का आकार, परमाणु का आकार टेन की पावर माइनस फिफ्टीन। इलेक्ट्रॉन की कक्षा में चाल, प्रथम कक्षा में चाल कितनी होती है? C upon one thirty seven. Neutron की खोज जेम्स चैडविक। और परमाणु के नाभिक का आकार है ना, ये होता है परमाणु के नाभिक का आकार, क्योंकि एक सेकंड उल्टा हो गया, नाभिक छोटा होता है, परमाणु का आकार जो जाएगा वो कितना जाएगा? परमाणु का आकार एक एंगस्ट्राम की तरफ जाएगा। यहाँ पे थोड़ी सी मिस्टेक हुई, उसको सही कर लीजिए दोस्तों। तो परमाणु का जो आकार है और यहाँ पर उल्टा हो गया, और परमाणु के नाभिक का आकार, नाभिक जो होता है टेन की पावर माइनस फिफ्टीन में होता है। तो परमाणु के नाभिक का आकार जो जाएगा वो जाएगा टेन की पावर माइनस फिफ्टीन में, और परमाणु का जो आकार जाएगा वो जाएगा टेन की पावर माइनस टेन में, क्योंकि परमाणु बड़ा होता है, नाभिक उससे छोटा होता है। चलिए, किसी खोखले चालक के अंदर विभव नियत क्यों होता है? कोई भी खोखला चालक है उसके अंदर विभव नियत क्यों होता है? V equal to constant क्यों होता है? क्यों? क्योंकि आप लोग सब लोग जानते हैं कि E is equal to होता है D V by D X, equal to होता है D V by D X. और किसी चालक के अंदर का विद्युत क्षेत्र कितना होता है? जीरो। और विद्युत क्षेत्र जीरो होने के लिए अगर E जीरो है, अगर E जो है जीरो है तो V को क्या होना पड़ेगा? कांस्टेंट होना पड़ेगा, मतलब V is equals to नियत। जी हाँ, ये वजह है। अगला सवाल, अगला सवाल है, अथवा क्या किसी वस्तु पर टेन की पावर ट्वेंटी फाइव कूलाम आवेश संभव है? आइए देख लेते हैं कि क्या किसी वस्तु पर टेन की पावर ट्वेंटी फाइव कूलाम आवेश, कितने इतना जो है आवेश संभव है कि नहीं है।
टेन की पावर ट्वेंटी फाइव कुलाम। ये देखिए वस्तु का टाइप यहाँ पर नहीं दिया गया है, टेन की पावर ट्वेंटी फाइव कुलाम दिया गया है। वस्तु बताना चाहिए कि किस प्रकार की वस्तु है, यदि वृत्ताकार वस्तु है, कैसी वस्तु है। तो ये थोड़ा सा क्वेश्चन में मेरे को थोड़ी सी प्रॉब्लम नज़र में आ रही है, थोड़ा सा वक्त दीजिए। तो देखिए मित्रों, यहाँ पर बॉडी का साइज़ तो दिया नहीं है, इसका मतलब विभव से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं है। ये मेरे ख्याल से क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज पे जाएगा, तो Q equal to N E से जाएगा क्वेश्चन। तो Q equals to यहाँ पे कितना है, टेन की पावर ट्वेंटी फाइव, और n का मतलब पता नहीं है, और ये है one point six into ten की power minus nineteen. Okay, so यहाँ पर one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन हो चुका है, और Q equals to ten की पावर ट्वेंटी फाइव कुलाम, हमको n निकालना है। सो टेन की पावर ट्वेंटी फाइव और यहाँ पर इधर चला जाएगा तो इंटू टेन की power nineteen that is equals to one point six into कितना n। तो यहाँ पे हंड्रेड को यदि मैं अलग कर लूँ तो ये इंटू टेन की पावर कितना हो जाएगा, तेईस और उन्नीस, नौ दस ग्यारह बारह की दो, कैरी आई एक, दो एक तीन और एक चार, equal to one point six into N. तो एन का मान यहाँ पे क्या आ रहा है, पूर्णांक आ रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर पूर्णांक आ रहा है तो इस तरीके से किसी वस्तु पर इतना कुलाम आवेश संभव है, क्योंकि वस्तु की त्रिज्या वगैरह की जानकारी नहीं दी है, तो मेरे ख्याल से ये संभव है। अब अगला है संबंधन तार यानी कि कनेक्टिंग वायर तांबे के क्यों बनाए जाते हैं, क्योंकि भाई साहब तांबे का जो विशिष्ट प्रतिरोध होता है वो कम होता है। आर इक्वल्स टू होता है रो एल अपॉन ए, तो रो के कम होने से रेजिस्टेंस का मान भी क्या हो जाता है, कम हो जाता है, तम इसका प्रतिरोध का मान भी क्या हो जाता है, कम हो जाता है। अगला किलोवाट घंटा और जूल में संबंध लिखिए, तो आपको पता है one K W H equal to three point six into ten की power six hour, okay six joule, yes note कर लीजिए। ओके कितना हो जाएगा अपने पास में, one kilowatt hour equals to three point six into ten की पावर सिक्स जूल। लिख लीजिए एक बार फिर से, one K W H equals to three point six into ten to the power six joule. ये अपने पास में एक किलोवाट आवर हो गया। अब इसके बाद क्वेश्चन है एमीटर और वोल्ट मीटर में अंतर लिखो, क्योंकि ये सवाल कितने मार्क्स का है, आई थिंक ये, ये दो दो मार्क्स के होंगे। ओके, अमीटर और वोल्ट मीटर में अंतर लिखिए। तो अमीटर और वोल्ट मीटर में अंतर ये है पहला कि अमीटर में गैल्वेनोमीटर की कॉइल के साथ जो है कम प्रतिरोध जो है पैरेलल में जोड़ा जाता है, और वोल्ट मीटर में गैल्वेनोमीटर की कॉइल के साथ में विक्षेप मापी के साथ में अधिक प्रतिरोध जोड़ा जाता है। एमीटर को मुख्य सर्किट के साथ सीरीज में लगाया जाता है और वोल्ट मीटर को मुख्य सर्किट के साथ पैरेलल में लगाया जाता है। ये भी हो जाएगा। अथवा चुंबकीय क्षेत्र की रेखाओं के दो गुण लिखिए। चुंबकीय क्षेत्र की रेखाओं के दो गुण, ये जो होती हैं ये बंद वक्र बनाती हैं, पहली चीज़ ये कैसी वक्र बनाती है, बंद वक्र बनाती हैं। और दूसरा चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय बल रेखाओं के किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु पर लगने वाला परिणामी क्षेत्र की दिशा बतलाती हैं। ओके, ये और तीसरा है, ये उत्तरी ध्रुव से निकलती हैं और दक्षिणी ध्रुव से होकर के अंदर फिर से उत्तरी की ओर आ जाती हैं। तो ये प्रॉपर्टी है, वो बहुत सारी होती हैं, आप कुछ भी लिख दो। प्रत्यावर्ती और दिष्ट धारा में अंतर लिखे तो प्रत्यावर्ती धारा जो होती है वो समय के साथ अपने मान को एक निश्चित अंतराल के बाद बदलने लगती है। मतलब समय के साथ इसकी वैल्यू जो होती है अंतराल के बाद, एक निश्चित अंतराल के बाद इसकी वैल्यू जो होती है धनात्मक से ऋणात्मक हो जाएगी, मगर दिष्ट धारा की वैल्यू धनात्मक ही रहेगी, ऋणात्मक नहीं होगी। ओके, एक अंतर तो ये लिख दिया है। दूसरा, प्रत्यावर्ती धारा कौन सा प्रभाव शो करती है? प्रत्यावर्ती धारा जो होती है वह ऊष्मीय प्रभाव तो शो करती है, मगर चुंबकीय और कौन सा प्रभाव, ऊष्मीय प्रभाव तो शो करती है मगर रासायनिक प्रभाव शो नहीं करती है। परंतु जो दिष्ट धारा होती है वह ऊष्मीय प्रभाव के साथ साथ रासायनिक प्रभाव भी शो करती है। अगला, अथवा विद्युत का जड़त्व किसे कहते हैं? विद्युत का जड़त्व किसको बोलते हैं? स्वप्रेरकत्व को। विद्युत का जो जड़त्व होता है वो स्वप्रेरकत्व को बोला जाता है। ओके, यस। तो अगला है कला संबद्ध स्रोत से क्या तात्पर्य है? तो भैया कला संबद्ध स्रोत ऐसे स्रोत जिनसे निकलने वाली तरंगों में क्या होता है, समान आयाम, समान आवृत्ति, ओके, और समान कालांतर या कालांतर जीरो, ऐसे स्रोत को हम बोलते हैं कला संबद्ध लेंस। अगला है लेंस की क्षमता को परिभाषित कीजिए। तो किसी लेंस की फोकस दूरी का व्युत्क्रम जो होता है वो लेंस की क्षमता कहलाता है, और इसका मात्रक क्या होता है? इसका मात्रक होता है डायोप्टर। दहली आवृत्ति क्या होती है? वह मिनिमम आवृत्ति, वह न्यूनतम आवृत्ति जिससे, वह न्यूनतम आवृत्ति जो कि किसी फोटॉन को उसकी सतह से बाहर निकालने के लिए आवश्यक होती है, उसको हम बोलते हैं क्या? दहरी आवृत्ति। अगर आप इससे कम आवृत्ति का फोटॉन भेजेंगे तो वो सतह के बाहर नहीं निकलेगा। बोहर का क्वांटम प्रतिबंध क्या है? बोहर का क्वांटम प्रतिबंध कहता है L equal to N into H upon two pi, मतलब कि इलेक्ट्रॉन केवल उन्हीं कक्षाओं में गतिमान होगा जिन कक्षाओं में उसका कोणीय संवेग यानी कि L जो होगा वो h अपॉन टू पाई का पूर्ण गुणज होगा। ठीक है ना। तो इसको क्या बोलेंगे? इलेक्ट्रॉन केवल उन्हीं कक्षाओं में, इसको लिख देता हूं मैं, इलेक्ट्रॉन केवल उन्हीं कक्षाओं में चक्रण करता है जहां इसका कोणीय संवेग जहाँ इसका कोणीय संवेग N H upon two pi का पूर्ण गुणज होता है। क्या होता है? पूर्ण गुणज होता है। इसका मतलब L equal to N into N H H upon two pi. ये कहलाता है बोर का क्वांटम नियम, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन क्या है, यदि परमाणु में ई स्थिर हो तो क्या होगा? यदि परमाणु में ई स्थिर हो तो क्या होगा? देखिए परमाणु में अगर इलेक्ट्रॉन स्थिर हो, ये तो बहुत अच्छा क्वेश्चन दिया एक मतलब दिमाग लगाने का। अगर परमाणु में इलेक्ट्रॉन स्थिर हो जाएगा, ये देखिए परमाणु में अगर इलेक्ट्रॉन स्थिर हो जाएगा तो इसको ये गति यहाँ की v equal to कितना हो जाएगा, जीरो। V equal to कितना हो जाएगा, जीरो। तो मतलब ये जो बल है अभी अभिकेंद्रीय बल बना हुआ था, फिर ये अभिकेंद्रीय बल नहीं रहेगा, मतलब ये घूमना बंद कर देगा, और जैसे ये घूमना बंद कर देगा तो क्या हो जाएगा, ये परमाणु के केंद्र में आकर के गिर जाएगा और परमाणु का अस्तित्व खत्म हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए तो ये हो गया। अगला है परमाणुवीय स्पेक्ट्रम कितने प्रकार के होते हैं? तो परमाणुवीय स्पेक्ट्रम दो प्रकार के होते हैं, एक होता है अवशोषण स्पेक्ट्रम और एक होता है उत्सर्जन स्पेक्ट्रम। तो दो प्रकार के स्पेक्ट्रम आपको यहाँ पर लिखने हैं, एक होता है अवशोषण स्पेक्ट्रम और दूसरा होता है उत्सर्जन स्पेक्ट्रम। दो प्रकार के स्पेक्ट्रम मैंने आपको यहाँ पर बता दिए। अगला, बोर के परमाणु मॉडल की कमियाँ लिखो। बोर के परमाणु मॉडल की हमको यहाँ पर कमी बताना है। परमाणु स्पेक्ट्रम के प्रकार तो मैंने बता दिए हैं। अब अगला है बोर के परमाणु मॉडल की कमी। तो देखिए नंबर एक बात तो ये था कि यह परमाणु का मॉडल था, ये केवल हाइड्रोजन परमाणु के ही बारे में सही विवेचना करता था, अन्य भारी तत्वों के बारे में ये सही विवेचना नहीं करता था। बोर की पहली कमी तो ये थी कि ये हाइड्रोजन तक सीमित था, एक बात। आगे की बात करते हैं। और एक दूसरा एक महत्वपूर्ण बिंदु आपने सुना होगा जिसका नाम है जीमान प्रभाव। जीमान प्रभाव तो ये क्या था, हाइड्रोजन के परमाणु को जब चुंबकीय क्षेत्र में देखा गया था, ओके, तो चुंबकीय क्षेत्र में हाइड्रोजन और हीलियम का स्पेक्ट्रम देखा गया था, तो वहाँ पर कुछ स्पेक्ट्रल लाइंस वहाँ पर मिली थी। स्पेक्ट्रल लाइंस तो थी वो बट गई थी, मतलब स्पेक्ट्रल लाइंस थी क्या हो गई थी, स्प्लिट हो गई थी। स्पेक्ट्रल लाइन का बढ़ जाना, स्पेक्ट्रल लाइन का बट जाना, कहाँ पर बट जाना स्पेक्ट्रल लाइन का, चुंबकीय क्षेत्र में, ओके, चुंबकीय क्षेत्र में स्पेक्ट्रल लाइन का बढ़ जाना। भैया चुंबकीय क्षेत्र में स्पेक्ट्रल लाइन बढ़ गई थी, इस प्रभाव को क्या बोलते हैं, जीमान प्रभाव। तो जीमान प्रभाव को इन्होंने एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे ये।
और यही हुआ था किसके साथ में? और यही हुआ था चुंबकीय विद्युत क्षेत्र के साथ में कि जब आप उन्होंने देखा था कि विद्युत क्षेत्र में क्या होता है तो विद्युत क्षेत्र में भी स्पेक्ट्रल लाइन बट गई थी, जिसको बोलते हैं स्टार्क प्रभाव। स्टार्क प्रभाव। तो दो प्रभाव को समझाने में नील्स बोर फेल हो गए। नील्स बोर जो हैं, दो प्रकार के प्रभाव को समझाने में फेल हो गए। एक क्या था? जीमान प्रभाव। जीमान प्रभाव क्या था? चुंबकीय क्षेत्र में स्पेक्ट्रल लाइंस का, स्पेक्ट्रमी रेखाओं का बढ़ जाना। चुंबकीय क्षेत्र में स्पेक्ट्रमी रेखाओं का बढ़ जाना, का बढ़ जाना, ये एक्सप्लेन नहीं कर पाए। दूसरा क्या था? स्टार्क प्रभाव। स्टार्क प्रभाव ये था दोस्तों कि विद्युत क्षेत्र में स्पेक्ट्रमी रेखाएँ, वही जो लाइमन बामर पाश्चन निकल रही थी, वो बट गई तो उनको भी नहीं। और तीसरा, हाइड्रोजन के अलावा इस मॉडल को बाकी के लिए इन्होंने एक्सप्लेन नहीं किया। हाइड्रोजन में ही ये सही बैठता था, आगे के एलिमेंट में ये सही उतना नहीं बता पाए, इसलिए ये तीन इसके मेन इफेक्ट जो थे ड्रॉबैक, फेलियर, इसके फेल होने के कारण थे। खैर आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक तेरह, किरचॉफ के धारा वितरण संबंधी नियम लिखिए। तो किरचॉफ के धारा वितरण मतलब किरचॉफ का पहला नियम होता है कि यदि आपके पास कोई इलेक्ट्रिकल नेटवर्क है, इलेक्ट्रिकल नेटवर्क के किसी संधि पर आने वाली और जाने वाली समस्त धाराओं का बीजगणितीय योग कितना होता है? शून्य होता है। संधि पर आने वाली और जाने वाली समस्त धाराओं का बीजगणितीय योग शून्य होता है, आई बराबर जीरो। ये है अपना किरचॉफ का करंट नियम, है ना। यदि किसी आपके पास कोई सर्किट है, कोई परिपथ है, परिपथ की किसी संधि बिंदु पर मिलने वाली करेंटों का, क्या बोलेंगे, धाराओं का बीजगणितीय योग कितना होता है? शून्य होता है। बस हो गया, सिग्मा आई बराबर जीरो। इसको I one ले लो, इसको आई टू ले लो और इसको क्या ले लो, I three ले लो। तो आने वाली को आप धनात्मक ले लो, तो जाने वाली को ऋणात्मक ले लो। तो I one minus I two minus I three equal to शून्य, तो I one equal to कितना हो गया, I two plus I three. तो ये हो गया आपका पहला इफेक्ट, ठीक है ना। अगला, व्हीट स्टोन सेतु का सिद्धांत लिखिए। व्हीट स्टोन सेतु का सिद्धांत लिखिए और सिद्ध कीजिए। तो व्हीट स्टोन ब्रिज का सिद्धांत लिखना है और साथ ही साथ सिद्ध करना है, ठीक है ना। तो आपको पता है व्हीट स्टोन सेतु के सिद्धांत के लिए तो आपको लिखना पड़ेगा। कैसे लिखना पड़ेगा? अगर आपके पास चार प्रतिरोध कुछ इस प्रकार से कनेक्टेड हों कि वे एक चतुर्भुज की चार भुजाओं को निरूपित कर रहे हैं, ओके, चतुर्भुज की चार भुजाओं को निरूपित कर रहे हैं, तो बैलेंस की अवस्था में, संतुलन की अवस्था में यदि ये P है, ये Q है, ये R है, ये S है, तो संतुलन की अवस्था में P upon Q equal to R upon S, यही होता है व्हीटस्टोन का सिद्धांत। और इसको प्रूफ करने को भी बोला गया है क्या? हाँ, तो इसको सिद्ध कीजिए। सिद्ध करने के लिए थोड़ी सी मेहनत आपको करनी पड़ेगी। इसमें किरचॉफ का नियम लगाइए, इसमें किरचॉफ का नियम लगाइए, दोनों नियम को लगा करके इसको हल कर दीजिए तो ये हो जाएगा। अगला, धारा और इलेक्ट्रॉन के अपवाह वेग में संबंध स्थापित कीजिए। तो देखिए ये काय का डेरिवेशन है, ये डेरिवेशन आपको करना पड़ेगा I equals to N E A V D. मेरी डिटेल्ड क्लासेस में जाइए, ऊपर वाला भी सिद्धांत देखना हो आप लोग तो मेरे डिटेल लेक्चर बने हुए वहाँ देख लो, और I equal to N E A V D आपको डिटेल लेक्चर में मिल जाएगा, वहाँ भी देख लीजिए। अथवा सेल के विभवांतर बल को परिभाषित कीजिए, इसका मात्रक और विमीय सूत्र। भाई विभवांतर बल नहीं है यहाँ पे, विद्युत वाहक बल। तो सेल के विद्युत वाहक बल को परिभाषित कीजिए। तो सेल के विद्युत वाहक बल और इसका मात्रक और विमीय सूत्र, भाई मात्रक इसका वही होगा, वोल्ट होगा, और विमीय सूत्र आप निकाल दीजिए डब्ल्यू बाई क्यू के फॉर्मूले से, क्योंकि V is equal to होता है W by Q, V is equal to होता है कितना, डब्ल्यू बाई क्यू, और ई से लिखते हैं तो वही ई जो होता है वो V होता है, है ना। तो किसी सेल के टर्मिनल के मध्य अधिकतम विभव के मान को, विभवांतर के मान को क्या बोलते हैं, विद्युत वाहक बल बोलते हैं। मतलब अधिकतम, अधिकतम विभवांतर वांतर कब, जब सेल के द्वारा धारा ना ली जा रही हो, ना दी जा रही हो, जब सेल के द्वारा धारा ना बह रही हो। ओके, क्यों? क्योंकि आप जानते हैं V equal to होता है E minus I R, I into small R, और जिस समय I का मान आप जीरो कर देंगे तो क्या हो जाएगा, V equal to E। तो विभवांतर का उच्चतम मान जो होता है उसको हम क्या बोलते हैं, विद्युत वाहक बल बोलते हैं। चलिए आगे, आगे क्या है, दो माइक्रोफैरेड, तीन माइक्रोफैरेड, चार माइक्रोफैरेड वाले संधारित्र को श्रेणी में जोड़ा गया है, तो कुल धारिता निकालनी है, तो one upon C equal to one upon two plus one upon three micro plus one upon four micro, इसको हल कर लीजिए, आपके पास आंसर आ जाएगा। अगला है, ये देखिए क्वेश्चन जो है मेरे ख्याल से ये एस नहीं होगा, ये प्लस फाइव है। चलिए देखिए अगला है, प्लस फाइव माइक्रोकुलाम और माइनस फाइव माइक्रोकुलाम के दो आवेश एक दूसरे से एक किलोमीटर की दूरी पर हैं, तो ध्रुव के आघूर्ण की गणना करना है। विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण प्लस फाइव माइक्रोकुलाम और माइनस फाइव माइक्रोकुलाम, कुछ ज़्यादा ही दूरी हो गई भाई साहब मेरे हिसाब से। प्लस फाइव माइक्रोकुलाम एक चार्ज रखा हुआ है और दूसरा रखा हुआ है माइनस फाइव माइक्रोकुलाम, और आपके दोनों के बीच की दूरी कितनी है? एक किलोमीटर बोले तो एक हज़ार मीटर। आपको निकालना है विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण P बराबर क्या होता है? Q into two L. Two L क्या होती? दोनों के बीच की दूरी हुआ करती। तो Q कितना है? फाइव माइक्रो, तो पाँच इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स और माइक टू एल मतलब दोनों के बीच की दूरी तो कितनी है? एक हज़ार। दो का गुणा मत कर देना, दोनों के बीच की दूरी को ही टू एल लेते हैं, आधा आधा कर लेते हैं, मतलब पाँच सौ इधर और पाँच सौ इधर। तो टेन की पावर माइनस सिक्स और तीन पावर है तो आंसर कितना आएगा? फाइव इंटू टेन की power minus three coulomb metre, ये इसका आंसर बनेगा। चलिए अगला व्यतिकरण क्या है? जब कला संबद्ध स्रोतों से निकलती हुई समान आवृत्ति और लगभग समान समान आवृत्ति की दो तरंगें किसी माध्यम के किसी बिंदु पर आकर के टकराती हैं तो तरंगों का अध्यारोपण होता है और अध्यारोपण के पश्चात माध्यम के अंदर जो बिंदु होता है, कुछ बिंदुओं पर, माध्यम के कुछ बिंदुओं पर जो आयाम होता है, जो ऊर्जा होती है या जो तीव्रता होती है, माध्यम के कुछ बिंदुओं की तीव्रता बढ़ जाती है और कुछ बिंदुओं की तीव्रता घट जाती है, तो इसको हम क्या बोलते हैं? व्यतिकरण बोलते हैं। चलिए इसका उत्तर मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन्ड फॉर्म में भी करवा दूँगा अभी। चलिए देखिए, तो ये व्यतिकरण की परिभाषा यहाँ पे लिखी हुई है, ये बढ़िया है। प्रकाश के व्यतिकरण से आप क्या समझते हैं? जब समान आवृत्ति की दो प्रकाश तरंगें किसी माध्यम में एक ही दिशा में गमन करती हैं और आ करके टकराती हैं तो उनके अध्यारोपण के स्वरूप फलस्वरूप प्रकाश की तीव्रता में परिवर्तन हो जाता है। तीव्रता, आयाम, है ना, ऊर्जा, इन सब में परिवर्तन हो जाता है उस बिंदु पर, जिससे कि या तो परिणामी तीव्रता बढ़ जाती है या घट जाती है। इस घटना को हम प्रकाश का व्यतिकरण कहते हैं। व्यतिकरण दो प्रकार के होते हैं, संपोषी व्यतिकरण और विनाशी व्यतिकरण। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन कह रहा था दो तरंगों की तीव्रताओं का अनुपात एक अनुपात नौ है, मतलब आपको I one अनुपात आई टू कितना दिया गया है, वन अनुपात नाइन। ओके, सो आपको कह रहा है कि यदि यह तरंगे व्यतिकरण करती हैं तो महत्तम और न्यूनतम तीव्रताओं का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो याद कीजिए मैंने आपको बताया था, रिलेशन मैंने पढ़ाया था, मैक्सिमम और मिनिमम रेशियो की इंटेंसिटी जो होती है I max upon I min, मैं लिख देता हूँ I max upon I minimum is equal to under root I one plus I two, okay, under root I one plus under root I two, और ये हो जाता है under root I one minus under root I two, कुछ ऐसा रिलेशन हुआ करता है। तो under root I one plus under root I two, तो भैया एक इसका पहले आप रूट निकाल लीजिए, तो रूट कितना आ जाएगा वन रेशियो थ्री, ठीक है ना। तो तीन में एक जोड़ देंगे तो ऊपर अनुपात जो है तीन प्लस एक चार आ जाएगा, और नीचे तीन में से एक माइनस कर देंगे तो अनुपात कितना आ जाएगा, अनुपात कितना आ जाएगा अपने पास में? तीन में से एक गया दो। तो ऊपर का अनुपात आ गया है चार और नीचे का अनुपात आ गया है दो तो आंसर कितना होगा? रूट टू रेशियो वन। दूसरा तरीका ये है कि आप इसको उसके फॉर्म से निकाल सकते हैं। सबसे पहले इसमें आप, आपको रेशियो दिया गया है। चलिए दूसरा तरीका भी मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले दिया क्या है, आपके पास इंटेंसिटी का रेशियो दिया है one ratio nine, okay. So आपके पास गिवन है I one upon I two, intensity का अनुपात I one upon I two equal to होता है वन अपॉन नाइन। आप जानते हैं कि जो I is proportional to क्या होता है, A square. I is proportional to होता है ए स्क्वायर, तो I max upon I minimum, okay, I max upon I minimum equal to हो जाएगा कितना अपने पास में, I max upon I minimum equal to हो जाता है A one plus A two का होल स्क्वायर और A one minus A two का होल स्क्वायर, ठीक है ना। A one plus A two का स्क्वायर और A one minus A two का स्क्वायर। तो यहाँ पर हमारे पास में maximum intensity, sorry I one पहली इंटेंसिटी और दूसरी इंटेंसिटी का रेशियो दिया गया है, मतलब तीव्रता का अनुपात दिया गया है, और हमने अधिकतम तीव्रता और न्यूनतम तीव्रता का अनुपात जो होता है किसके पदों में, आयाम के पदों में ये हुआ करता है, ठीक ना, आयाम के पदों में ये हुआ करता है, और ये कितना दिया गया है एक बटे नौ। तो आप क्या करिए, इसका रूट ले लीजिए, तो कितना आ जाएगा A one plus A two upon A one minus A two. यदि रूट ले लेंगे तो कितना हो जाएगा वन बाई थ्री। अब आप एक काम करिए, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो three A one plus three A two equal to A one minus A two. So three A one minus A one कितना हो गया टू ए वन। हाँ इसको ऐसा कर लो, चलिए three A one minus A one is equal to कितना हो गया टू ए वन, और A one minus three A two, A two minus का माइनस थ्री ए टू तो कितना हो गया minus four A two, okay. So minus sign से खैर कोई मतलब मत रखिए, उसको छोड़ दीजिए, कोई मतलब नहीं है। सो आपको क्या चाहिए है ए वन अनुपाते A two that is equal to four अनुपाते टू, तो आंसर कितना आ गया दो अनुपाते एक। तो मैंने वहाँ भी निकाला था कितना, दो अनुपाते एक ही निकाला था शॉर्टकट मेथड से, ये देख लीजिए, क्योंकि डायरेक्टली फार्मूला होता है I max upon I mean का under root I one plus under root I two upon under root I one minus under root I two, तो इसका अनुपात कितना आ जाएगा दो अनुपाते एक, इसका करेक्ट आंसर है। प्रकाश विद्युत प्रभाव की प्रमुख अभिग्रहित लिखना, मेन पोस्टुलेट प्रकाश विद्युत प्रभाव की लिखना आपको, जो बताई थी मैंने कि प्रकाश विद्युत प्रभाव में आपके पास एक फोटो सेंसिटिव सरफेस हुआ करती है, ओके। तो प्रकाश विद्युत प्रभाव में निकलने वाले फोटॉन की ऊर्जा जो होती है वो किसके अनुक्रमानुपाती होती है, उसकी फ्रिक्वेंसी के, ठीक है ना।
और क्या होता है, यह जो प्रकाश उत्सर्जन होता है यह तात्क्षणिक होता है, मतलब कि इसमें कोई समय की वेस्टेज नहीं होती है, कोई समय ऐसा नहीं होगा कि आपने अभी फोटोन फेंका है और बाद में निकले। तो इसके मुख्य अभिग्रहित जो थे दो तीन चार, वो आप याद करके इसको लिख लीजिएगा। अगला है व्यतिकरण और विवर्तन में अंतर बताना है आपको कि व्यतिकरण और विवर्तन में क्या अंतर है। तो ये देखिए, ये है प्रकाश के व्यतिकरण और विवर्तन में मुख्य अंतर जो हमारे सामने है। व्यतिकरण क्या होता है? दो कला संबद्ध स्रोतों से आने वाली तरंगों के अध्यारोपण के कारण क्या बनता है? व्यतिकरण बनता है। इसमें एक ही स्रोत होता है और एक ही स्रोत के विभिन्न भागों से आने वाली तरंगों के अध्यारोपण के फलस्वरूप क्या बनता है? विवर्तन बनता है। मगर थोड़ी सी संदेह वाली स्थिति है क्योंकि विवर्तन को सिलेबस से हटा दिया गया है और फिर भी इसके बाद विवर्तन दिया गया है, तो बड़ी यहाँ पर रोचक स्थिति बन रही है कि भाई विवर्तन क्यों आ गया। अगला, व्यतिकरण के जो जितने भी दीप्त बैंड होते हैं उनकी सबकी तीव्रता क्या होती है? एक समान होती है। परंतु विवर्तन में जो होता है, विवर्तन में जो केंद्रीय फ्रिंज होता है वो सबसे ज़्यादा बड़ा तेज होता है। उसके बाद जितने भी फ्रिंजेस बनते जाते हैं उसकी तीव्रता क्या होती जाती है? कम होती जाती है, ठीक है ना। द्वितीयक बोलते हैं एक को, फिर तृतीयक बोलते हैं, उनकी तीव्रता कम होती जाती है। मगर व्यतिकरण में जो आपके पैटर्न बनते हैं, सेंट्रल फ्रिंज भी उसी तीव्रता का बनता है, उसके बाजू वाले भी उसी तीव्रता के बनते हैं सभी के सभी, मगर इसमें तीव्रता कम होती जाती है। व्यतिकरण फ्रिंजों की चौड़ाई इसमें एक समान होती है। ये देख लो भाई सब, beta is equal to lambda D by D, ये हर समय बिल्कुल क्या होती है, समान हुआ करती है। ओके, और इसमें जो होती है, इसमें सबसे ज़्यादा चौड़ा कौन होता है? बीच वाला होता है। उसके बाद इसकी चौड़ाई जो होती है, केंद्रीय उच्चिष्ट की चौड़ाई अन्य द्वितीयक उच्चिष्टों की चौड़ाई की दोगुनी होती है। मतलब बीच वाला डबल होता है, बाकी वाले सिंगल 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 होते हैं। ऐसा न्यूनतम तीव्रता के बिंदु पूर्णतः काले होते हैं, अतः विपर्यास यानी कि कॉन्ट्रास्ट, कॉन्ट्रास्ट को इंग्लिश हिंदी में विपर्यास बोल दिया है। कॉन्ट्रास्ट मतलब आंखों में क्लियर क्लियर दिखाई दे रहा है। जैसे आपको ये शीट अच्छी बिल्कुल दिख रही होगी क्योंकि ये कॉन्ट्रास्ट शीट है, फोटो अच्छी क्वालिटी में खींची है, मतलब ब्लैक और व्हाइट में बिल्कुल प्रॉपर बैलेंस है। अगला, विवर्तन में न्यूनतम तीव्रता के बिंदु पूर्ण काले नहीं होते हैं, अतः कॉन्ट्रास्ट बेहतर नहीं होता, तो इसमें आपको उतना अच्छा व्यू नहीं मिलता है। ओके, क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 में कहा है स्वप्रेरकत्व क्या है। ओके, तो आप जानते हैं कि phi is proportional to I, so phi is equal to क्या हो जाएगा, एल आई। ओके, स्वप्रेरकत्व को हालांकि बताने के कई तरीके हैं। सबसे पहला तरीका यह है एल इक्वल्स टू हो गया अपने पास में कितना, फाई अपॉन आई। अब फाई को देखिए क्या कह सकते हैं, अगर आई इक्वल्स टू वन कर देंगे तो फाई बराबर कितना हो जाएगा, एल। बन गई परिभाषा है ना, एल इक्वल टू फाई। मतलब यदि किसी कुंडली से एक एम्पियर की धारा प्रवाहित करने पर उसके साथ गणितीय रूप से फ्लक्स का मान जो बद्ध होता है, जो गणितीय रूप से मैथमेटिकली जो फ्लक्स की वैल्यू उसके साथ एसोसिएट होती है, उसको हम क्या बोलते हैं, उस फ्लक्स की वैल्यू को ही क्या बोलते हैं, उस कॉइल का सेल्फ इंडक्शन बोलते हैं, यानी कि स्वप्रेरकत्व बोलते हैं। अगर फ्लक्स ज़्यादा बद्ध होगा तो सेल्फ इंडक्शन ज़्यादा होगा और फ्लक्स कम बद्ध होगा तो सेल्फ इंडक्शन कम होगा।
एक प्रणालिका के स्वप्रेरकत्व के लिए व्यंजक स्थापित कीजिए। तो प्रणालिका का स्वप्रेरकत्व निकालना है phi equals to L I और फाई के लिए बी डॉट ए करके आप पहले समीकरण निकालेंगे। मैंने डिटेल्ड इसकी वैल्यू पूरी दे रखी है अपनी शीट में, उससे कर लीजिएगा। शीट में नहीं, अपने जो लेक्चर है। अथवा एलसीआर प्रत्यावर्ती धारा परिपथ के लिए ज्ञात करो। एलसीआर सर्किट बनाओ भाई साहब सबसे पहले, है ना? तो एलसीआर सर्किट बनाना था आपको तो ये आपने एल ले लिया, इसके बाद ये सी ले लिया, इसके बाद में आपने क्या ले लिया है, आर ले लिया है। तीन तीन सर्किट हो गए। इसके बाद यहाँ पर ऑल्टरनेटिंग सप्लाई प्रत्यावर्ती विभव लगा देंगे, V equal to V zero sine omega T. यहाँ बैटरी लगाने के बाद फिर वोल्टेज लगाने के बाद क्या करना है आपको, फेजर आरेख बनाना है। लो भाई, तो फेजर आरेख कैसे बनेगा, करंट जो है बेसिक है सबके लिए, फिर उसके बाद करंट की दिशा में कौन टूटेगा, we are टूटेगा। वोल्टेज लीड करता है किसका, इंडक्टर का, वोल्टेज लैड करता है किसका, कैपेसिटर का। तो ऊपर यहाँ पे V L minus V C break करके परिणामी वोल्टेज कुछ इस तरीके से फाई एंगल पे आ जाएगा। तो ये बहुत डिटेल में मैंने अपने जो चैप्टर्स कराए हैं प्रत्यावर्ती धारा, उसमें देखो आपको एक अद्भुत अलौकिक और एक चरम आनंद की प्राप्ति होगी, उसको देख करके बड़ा मजा आएगा आपको। फेजर आरेख हो गया और भैया परिणामी विभव हो गया, ये भी बता रखा मैंने। प्रतिबाधा मैंने जेड बता रखी थी, लो भाई याद हो गया होगा आपको। जेड बराबर होता under root R square plus X L minus X C का होल स्क्वायर, ये तो होता ही है। कालांतर फाई की वैल्यू कितनी आ गई थी, फाई बराबर होता है XL minus X C upon R, ये कालांतर निकाल लियो। अनुनादी आवृत्ति निकाल लोगे XL equal to X C करके कितनी आती है, F equal to one upon two pi under root L C, तो ये अनुनादी आवृत्ति आ जाती है। अगला क्वेश्चन क्या है, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता के लिए व्यंजक ज्ञात कीजिए, है ना, जबकि अंतिम प्रतिबिंब अनंत पर बने, ओके, और अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दूरी की, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने, है ना। तो क्या बनता है भाई साहब इसमें फॉर्मूला, अनंत पर बनने पर बनता है m equal to V O upon F E, okay, और one plus F E upon F O upon F E, हाँ इसमें बन जाता है F O upon F E. मेरे ख्याल से पहला जो डेरिवेशन लिखा, हाँ ये था derivation, minus V O upon U zero था, देखे भूल गया मुझे ही, minus U zero upon V U zero one plus D upon F E, ये तो अनंत निश् उसके लिए है, हम्म, तो चलो मैं लिख देता हूँ, कोई बात नहीं। तो अनंत के लिए वन हट जाता है, तो m is equal to minus V O upon F E, ठीक है ना, और कितना आता है, only D upon D upon minus V upon U naught, sorry U naught U naught U naught, okay, and ये आता है ई एफ ई। ये होता है जब किसके लिए, जब अंतिम प्रतिबिंब आपका अनंत पर बने, और जब न्यूनतम दृष्टि की, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी के लिए तो F A minus V O upon U naught, hmm और one plus D upon F E. तो ये आपके पास में पूरा का पूरा हो गया आपका पेपर कंप्लीट। अच्छा एक और क्वेश्चन, अथवा दो कला संबद्ध स्रोतों से चलने वाली तरंगें अध्यारोपित होती हैं, यदि किसी बिंदु के मध्य इस पर कालांतर फाई है तो इस पर परिणामी विस्थापन और तीव्रता के लिए सूत्र याद कीजिए। भाई साहब बहुत अच्छे से कराया मैंने आपको ये क्वेश्चन, जब मैंने आपको पढ़ाई है वेव ऑप्टिक्स तरंग प्रकाशिकी, तो पर जब दोनों तरंगें चलती हैं तो पहली तरंग मानते हैं y बराबर A one sine omega T, याद कीजिए, और दूसरी तरंग मानते हैं y बराबर ए टू, इसको वाई वन ले लो, इसको वाई टू ले लो, वाई टू बराबर A two sine omega T plus phi, याद है। और दोनों तरंगों को माध्यम के किसी बिंदु पर आकर के लड़ा देते हैं तो परिणामी विस्थापन y बराबर होता है वाई वन सदिश प्लस वाई टू सदिश, और इसके बाद में इसका हमको निकालना पड़ता है आयाम टोटल, तो a बराबर होता है A square A one square plus A two square plus two A one A two cos of phi, ये आता है, ठीक है ना। और परिणामी तीव्रता I is equals to I one square plus I two square plus two sorry I one plus I two plus two under root I one under root I two cos phi. ये था फॉर्मूला हमारा इंटेंसिटी का भी। तो परिणामी विस्थापन भी निकाल रखी है मैंने, कहाँ निकाल रखी है, मेरे वीडियोस जो आपके हैं वेव ऑप्टिक्स के, उसमें मैंने पढ़ा रखा है भाई साहब, बहुत डिटेल डिटेल में, एक एक घंटे में एक एक क्लास मैंने पढ़ाई है, बिल्कुल लल्ले मुन्नों की तरह बड़े प्यार प्यार से। तो आप लोग जाओ और वहाँ पर देख लो बच्चों मेरे प्यारों। और तो भाई साहब हो गया है हमारा पेपर ख़त्म, बड़े प्यार से, बड़े दुलार से, बड़े ही मज़े के साथ मैंने ये पेपर ख़त्म कर दिया है। आप लोग को कैसा लगा है कमेंट करना, अच्छा लगे तो लाइक देना, इमोजी भेजना। और मेरा नाम है lokesh sir, इंस्टीट्यूट है Lokesh sir unlimited study zone, okay study zone, okay. WhatsApp करिए, नंबर है nine four two five one eight four two nine two. आपको आपके व्हाट्सएप में रिप्लाई करूंगा जैसे ही समय मिलता है। और ऐसे ऐसे वीडियोस के साथ जुड़े रहिए मेरे इस प्यारे से चैनल के साथ। ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा सोल्यूशन कैसा लगा है। आपका बहुमूल्य कीमती समय देने के लिए और हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, प्रणाम, जय हिंद।